नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। Gujarat में अपना pre poll agenda Bharatiya Janata Party और राज्य सरकार समय पर शायद खत्म नहीं कर पाई थी। इस कारण से जब चुनाव आयोग ने हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की घोषणा की तो उसने Gujarat के लिए कार्यक्रम घोषित नहीं किया। आयोग ने एक बहाना दिया, हालाँकि हर कोई समझ गया कि असली कारण कुछ और था। इनमें से एक कारण पिछले सप्ताह स्पष्ट हो गया। राज्य सरकार ने Gujarat में एक Uniform Civil Code UCC यानी समान नागरिक संहिता को इंट्रोड्यूस और इंप्लीमेंट करने के प्रोसेस की जांच के लिए एक समिति का गठन किया। इस साल की शुरुआत में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश सरकार ने भी यही घोषणा की थी और समितियों का गठन किया था। जिन तीन राज्यों में अब तक यह फैसला लिया गया है, वहां BJP की सरकारें हैं। इन तीनों में से दो चुनाव की तरफ अग्रसर हैं, जबकि उत्तराखंड में मार्च के महीने में BJP री-इलेक्ट हुई थी। कांग्रेस पार्टी ने इस फैसले की आलोचना की है। पार्टी नेताओं ने लोगों को याद दिलाया है कि 1995 से Gujarat में Bhartiya Janta Party की सरकार है। अचानक इस मुद्दे पर क्यों जाग गई ये पार्टी चुनाव के ठीक पहले? यूसीसी को लागू करने की जल्दबाजी के पीछे चुनाव का कुछ संबंध तो है ही। तो क्या है ये? ये मांग धार्मिक आधार पर ध्रुवीकरण क्यों बढ़ाती है? इसकी पृष्ठभूमि क्या है? ये ध्यान में रखना होगा कि Bharatiya Janta Party अपनी स्थिति को सही ठहराने के लिए पॉलिटिकल राइटियसनेस पर लीन करती है। पार्टी के नेता यह कहकर निर्णय को सही ठहराते हैं कि यूसीसी का भारतीय संविधान के भाग चार अनुच्छेद 44 में स्पष्ट रूप से उल्लेख है। आर्टिकल 44 में लिखा है, राज्य अपने नागरिकों के लिए भारत के पूरे क्षेत्र में एक समान नागरिक संहिता इंट्रोड्यूस करने का प्रयास करेगा।
तीन स्टेट गवर्नमेंट्स के फैसलों की इनअप्रोप्रिएटनेस के बारे में पहला पॉइंट ये है। अनुच्छेद 44 स्पेसिफिकली केंद्र सरकार को डायरेक्ट करता है इंश्योर करने के लिए कि कानून पूरे भारत में लागू होना चाहिए। फिर राज्य सरकारें एक के बाद एक एक स्पेसिफिक डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को कैसे लागू कर सकता है? क्या इसके पीछे कोई राजनीतिक चाल है? इसके अलावा एक दूसरा पॉइंट, संविधान का भाग चार, जो केवल directive principles of state policy के लिए है, उसमें कई डायरेक्टिव्स हैं, नॉट जस्ट ऑन यूसीसी। संविधान में अनुच्छेद संख्या 36 से इक्यावन तक कुल 16 अनुच्छेद हैं। इनमें से कई के सब क्लॉजेस हैं। कई आर्टिकल्स में संशोधन किए गए। उस समय की सरकारों ने डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऐड या फिर जोड़े हैं। इतने सारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में से Bhartiya Janta Party को केवल तीन अनुच्छेद 44, 47 और 48 में ही क्यों दिलचस्पी है? अनुच्छेद 47 स्टेट को नागरिकों के पोषण स्तर को बढ़ाने का निर्देश देता है, साथ ही सरकार को शराबबंदी लागू करने का निर्देश देता है। इसी तरह आर्टिकल 48 कृषि और पशुपालन को ऑर्गेनाइज करने का निर्देश है, लेकिन इसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा है यह सुनिश्चित करना गायों, बछड़ों और अन्य दुधारू पशुओं के किलिंग्स पर रोक लगाना, चाहे वो इकोनॉमिक पर्पस के लिए ही हो। मुझे यकीन है कि आप इस बात से सहमत होंगे कि भाजपा ने जिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को प्राथमिकता दी है, वे अन्य डायरेक्टिव्स की तुलना में हिंदुत्व की विचारधारा के करीब है। उदाहरण के लिए पार्टी अनुच्छेद 39 सी को लागू क्यों नहीं करती है? ये कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ को रोकने के लिए नीति बनाए जाए, इस पर निर्देश देती है। मुझे स्पेसिफिकली कहने की जरूरत नहीं है, आप तो जानते ही हैं हिंदुस्तान में कितने लोग वेल्थ के शिखर पर पहुंचे हैं 2014 के बाद और उनके तुलना में कितने पॉवर्टी लाइन के ठीक नीचे गिर गए हैं। इसी तरह से बहुत और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं जिन्हें मेरी समझ से प्रायोरिटाइज करना चाहिए, जैसा equal justice and free legal aid या फिर पर्यावरण की रक्षा।
हिंदुस्तान के संविधान में बहुत एम्बिगुइटी है। मुझे लगता है ये एक कॉम्प्रोमाइज डॉक्यूमेंट था, अलग-अलग विचारों को एडजस्ट करने की बात जो थी। संविधान में directive principles of state policy fundamental rights के चैप्टर तीन के बाद आता है। मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स संविधान के केंद्र में है। ये अधिकार जस्टिशिएबल है, अर्थात वे कोर्ट्स द्वारा लीगली एनफोर्सेबल हैं, जबकि DPSP directive principles of state policy नहीं है। बहुत लोग मानते हैं यूसीसी को लागू करने से कुछ स्पेसिफिक गुटों के अपने धर्म का पालन करने के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होगा। ये अधिकार इसके मल्टीपल डायमेंशंस में प्रत्येक नागरिक को आर्टिकल्स 25 से लेके 28 के तहत गारंटीड हैं। अब जैसे विवाह को लीजिए, इस्लाम में विवाह एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट की तरह है। कॉमन लॉ इसको इस रूप में एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब तक किसी भी अदालत ने ये जांच नहीं की है कि अगर अनुच्छेद 44 को लागू किया जाता है तो नागरिकों के अपने धर्म और संस्कृति का पालन करने के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होगा या नहीं। संभव है ये एक डिविसिव और पोलराइजिंग मुद्दा देश में एक और लीगल कंट्रोवर्सी को जन्म देगा। यूसीसी विभिन्न धार्मिक कम्युनिटीज, यहां तक कि हिंदुओं के भी पर्सनल लॉज के विरोध में आ जाएगी। विवाह और तलाक, कस्टडी और गार्जियनशिप, एडॉप्शन और मेंटेनेंस, सक्सेशन और इनहेरिटेंस, सभी मुद्दे पर्सनल लॉ द्वारा रेगुलेट होते हैं। यह एक गलत धारणा है कि यूसीसी से केवल मुसलमान प्रभावित होंगे। संविधान को बनाने वालों ने भविष्य के सरकारों के लिए डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को एक मार्गदर्शक ऑब्जेक्टिव के रूप में रखा था, लेकिन इस मुद्दे को एक तरफ हिंदुओं और मुसलमानों के बीच और दूसरी तरफ हिंदुओं और ईसाइयों के बीच की खाई को और डीपन करने के लिए एक टूल के रूप में कम्युनल फोर्सेस ने इस्तेमाल किया है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में यूसीसी पर बहस सबसे हीटेड थी। अंततः यूसीसी को फंडामेंटल राइट्स के सेक्शन से बाहर रखा गया। उस समय राजनीतिक नेता दो डिफरेंट ग्रुप्स में विभाजित थे। पहला ग्रुप जो देश का सेक्युलराइजेशन चाहता था और दूसरा जो चाहता था कि डिफरेंट धार्मिक समूह अपने पर्सनल लॉज के बेसिस पर अपने सोशल और धार्मिक मैटर्स को रेगुलेट करें।
गांधी जी की हत्या के बाद जब RSS को बैन किया गया, उसके बाद ही उन्होंने राजनीति में कदम रखने का फैसला लिया। अक्टूबर 1951 में भारतीय जनसंघ का गठन हुआ। पार्टी के अपने सिद्धांतों और नीतियों में स्पष्ट लिखा था, There should be a uniform civil code to govern the laws of marriage, inheritance, adoption, etc. of all Indian citizens. इस विचार का ज्यादा समर्थन नहीं था और जनसंघ ने 1967 तक इस मुद्दे पर दोबारा बात नहीं की। उस वर्ष अपने चुनाव के मैनिफेस्टो में इस मुद्दे को वादा के तौर पर पेश किया। उसके बाद दो दशकों तक समान नागरिक संहिता का कोई उल्लेख नहीं हुआ। बीजेपी की स्थापना 1980 में हुई थी, लेकिन इस इशू पर चुप्पी साधी गई। 1986 में लाल कृष्ण आडवाणी ने पार्टी अध्यक्ष बनने के बाद स्पष्ट रूप से कहा, मेरी पार्टी समान नागरिक संहिता की मांग पर अडिग रहेगी। 1986 में Babri Masjid के हिंदुओं के लिए खोले जाने के बाद राम मंदिर के मुद्दे ने गति पकड़ी। 1988 में विश्व हिंदू परिषद ने राम मंदिर की अपनी मूल मांग में राजनीतिक मांगों को जोड़ा। इस सूची में यूसीसी की मांग बहुत प्रोमिनेंट थी। बाकी लिस्टेड इश्यूज थे अनुच्छेद 370 को रद्द करना, बांग्लादेश से कथित घुसपैठ को रोकना और धर्म परिवर्तन को प्रोहिबिट करना। यूसीसी की मांग भाजपा के घोषणा पत्रों में नियमित रूप से मेंशन होती रही, लेकिन 1998 और 2004 के बीच national agenda of governance NDA का जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम था, उसमें इसका कोई उल्लेख नहीं किया गया था, क्योंकि वाजपेयी को गठबंधन सरकार जो चलानी थी, लेकिन ये हमेशा मैनिफेस्टो का हिस्सा रहा था। इससे सिद्ध होता है कि Bharatiya Janata Party uniform civil code को अपने कोर एजेंडा का हिस्सा मानती रही है। ये बात अब भी बदली नहीं है। नमस्कार।